महाराष्ट्र में इस साल प्याज की गिरती कीमतों को लेकर किसान अभी तक नुकसान झेल रहे हैं। रबी सीजन में प्याज के उत्पादन में भारी बढ़ोतरी हुई थी, जिसके बाद से कीमतों में लगातार गिरावट बनी हुई है। पिछले पाँच महीने में प्याज के रेट दस रुपये प्रति किलो से लेकर बारह रुपये से के आसपास दिखाई दे रहे हैं। हालाँकि कुछ मंडियों में तो एक रुपये प्रति किलो में भी प्याज बिकता दिखाई दिया है। एक और प्याज की गिरती कीमतों से जहाँ किसान चिंतित है और लगातार हो रही बारिश से भंडारित प्याज का नुकसान भी हो रहा है, लेकिन तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद इस साल के खरीफ सीजन में प्याज की फसल लगभग हर खेत में देखने को मिल रही है। आइए बताते हैं इसके पीछे की क्या है वजह। दरअसल नासिक जिले में ही नहीं बल्कि राज्य के सभी जिलों में प्याज की खेती में देरी हुई है, लेकिन फिर भी किसान कहीं प्याज की बुआई कर रहे हैं तो कहीं पौध लगा रहे हैं। हालाँकि वर्तमान में प्याज के दाम कम मिल रहे हैं। कीमत के मामले में प्याज एक अविश्वसनीय फसल है। प्याज के दाम रातों रात बढ़ सकते हैं, इसलिए संतोषजनक बारिश के बाद प्याज की खेती में तेजी शुरू हो गई है, इसीलिए किसान इसकी खेती जोरों पर कर रहे हैं। इस साल लगातार बारिश के कारण कृषि कार्य ठप रहे, जबकि खरीफ में बुआई में भी देरी हुई, लेकिन देर सबेर प्याज की खेती के लिए अच्छा वातावरण बना है। इसीलिए जिन किसानों ने बुआई और पौधे लगाए थे उन्होंने अब खेती शुरू कर दी है। कई किसानों ने प्याज की बुआई पर ध्यान केंद्रित किया है। हालाँकि कुछ जगहों पर भारी बारिश के कारण प्याज के पौधे खराब हुए हैं और अभी तक भारी बारिश और लगातार बारिश ने खरीफ सीजन की फसलों को नुकसान पहुंचाया है, लेकिन इन बारिश से प्याज को फायदा होने की उम्मीद जताई जा रही है। इसीलिए अब अच्छी बारिश में प्याज का पौधारोपण का काम जोरों पर है। प्याज की फसल से नुकसान हो या फायदा, किसान खेती पर जोर देते ही हैं। सिर्फ नासिक जिला ही नहीं, अब मध्य प्रदेश में भी प्याज का रकबा तेजी से बढ़ता दिखाई दिया है। उधर महाराष्ट्र में गन्ने के बाद प्याज सबसे बड़ी नकद नकदी फसल है। प्याज की वजह से कई किसानों के जीवन स्तर में बदलाव आया है। इस साल प्याज के दामों के चलते किसानों को नुकसान हुआ है, लेकिन कई किसानों को विश्वास है कि प्याज के दाम बढ़ेंगे और भी फायदा देखने को मिलेगा, इसीलिए किसान प्याज की खेती करना बंद नहीं करते। इसके अलावा किसानों का मानना है कि प्याज की फसल बोने के पाँच महीने बाद तैयार हो जाती है, ऐसे में तब तक कीमतों में सुधार हो सकता है, इसीलिए किसानों का रुझान बढ़ रहा है। इस साल अच्छी बारिश के चलते खरीफ में प्याज की खेती शुरू हो चुकी है। किसानों ने प्याज के लिए क्षेत्र आरक्षित कर रखा था। अब किसानों ने पौधों के अंकुरण और बारिश द्वारा प्रदान प्रदान किए गए उद्घाटन का लाभ उठाना शुरू कर दिया है। पूरे सीजन से प्याज की कीमतें कम बनी हुई हैं। इसके बावजूद प्याज की खेती जोरों पर चल रही है। पिछले पाँच महीने से कीमतें नहीं बढ़ी हैं, लेकिन किसानों का अनुभव है कि प्याज के दाम रातों रात बढ़ सकते हैं। कीमतों में गिरावट के बावजूद कृषि कार्यालय ने कहा है कि प्याज के क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है, इसीलिए किसानों को उम्मीद है कि भविष्य में बढ़ते क्षेत्र के साथ साथ कीमतों में भी वृद्धि हो सकती है। Bureau report, market times TV.